दोस्तों, शिक्षक का जो सम्मान है, गुरु का जो सम्मान है, वो सबसे ज़्यादा है। शिक्षक को हम लोग मार्गदर्शक, एक गाइडेंस के तौर पर देखते हैं, एक मेंटर के तौर पर देखते हैं। लेकिन जब ये शिक्षक अपनी हैवानियत पर उतरते हैं तो इससे पूरे के पूरे उस कम्युनिटी का बहुत जो है वो नाम बदनाम होता है। एक घटना है, कानपुर की घटना है, जहाँ पर एक लड़की जो कि सत्रह साल की है महज, वो तैयारी करने के लिए आती है NEET की। लेकिन दो टीचर्स ने उसके साथ में जो हैवानियत की, वो वाकई में ये मान के चलिए कि यार ये तो आ, कोई कैटेगरी ही नहीं है इसकी, कोई जो है उसको हम लोग रिकॉग्नाइज नहीं कर सकते हैं। और मैंने कई बार आप लोगों को कहा है कि यार ये पोर्नोग्राफी जिस तरीके से एडवर्स इफ़ेक्ट करती है, आपको पता भी नहीं चलता है कि आप इंसान से कब शैतान जो है वो बन जाते हैं। ठीक है, तो हम लोग देखेंगे कि क्या घटना हुई है, और मैं आप लोगों से बस यही कहूँगा कि आप लोग ऐसी जो एडिक्शन वगैरह है इनसे दूर रहिए, क्योंकि इसमें जो दो व्यक्ति हैं उनमें से एक व्यक्ति हाईली एडिक्टेड था पोर्नोग्राफी का, पॉर्न एडिक्शन का। ठीक है, चलिए, तो हमारा लेवल थ्री शुरू हो चुका है। आप लोग flat discount three double nine के अंदर हमारे इस कोर्स के साथ में जुड़िए। हंड्रेड डेज का हार्ड चैलेंज आपको थ्री डबल नाइन के अंदर मिलेगा, और आप लोग सौ दिनों का चैलेंज लेकर इस हसल को करिए एक बार। हम लोग फोकस कर रहे हैं आपके लाइफ को सेट करने के लिए, तो आप लोग जरूर जुड़िएगा इस फ्लैट डिस्काउंट के साथ में। ठीक है, चलिए तो हम लोग बात करते हैं कि आखिरकार ये घटना कैसे घटित हुई है। देखिए, एक लड़की जो है वो तैयारी करने के लिए कानपुर पहुँचती है, NEET की तैयारी करने के लिए 2022 के अंदर। जैसे ही वो 2022 के अंदर पहुँचती है, अपनी कोचिंग को शुरू करती है। कोचिंग के अंदर दो टीचर्स रहते हैं। एक टीचर जो कि बायोलॉजी पढ़ाता है, नाम है साहिल सिद्दीकी, और दूसरा टीचर जो कि केमिस्ट्री पढ़ाता है वो है पोरवाल। ये दोनों ही टीचर जो है वो उस कोचिंग के अंदर पढ़ा रहे हैं। अब जो साहिल सिद्दीकी था वो पोर्नोग्राफी का हाईली एडिक्टेड बंदा था, और वो पोर्नोग्राफी का एडिक्शन इसके ऊपर इतना हावी हो चुका था कि वो अपने ऊपर इमोशनली कंट्रोल नहीं कर पा रहा था। अब क्या होता है कि ये जो सत्रह साल की लड़की है उसको एक दिन ये कहता है कि हम लोग न्यू ईयर की पार्टी कर रहे हैं, नए साल की पार्टी कर रहे हैं, जनवरी 2023 की ये बात है। और जिस समय पार्टी की गई तो उस समय उस लड़की को इनवाइट किया गया फ्लैट के ऊपर, साहिल सिद्दीकी ने इनवाइट किया। जैसे ही वो लड़की वहाँ पर पहुँचती है तो वो देखती है कि यहाँ पर तो कोई भी नहीं है, और जब किसी को भी वहाँ पर नहीं पाती है तो कहती है कि और लोग कहाँ पर है, बोले नहीं मैंने तुमको ही इनवाइट किया था। वो जो साहिल सिद्दीकी है वो अपने फ्लैट के अंदर बैठाता है और कोल्ड ड्रिंक सर्व करता है, और कोल्ड ड्रिंक के अंदर वहाँ पर नींद की गोलियाँ रहती हैं, ड्रग उसके अंदर रहता है। जैसे ही लड़की उसको कंज्यूम करती है उसके बाद में वो बेहोश हो जाती है, और फिर साहिल सिद्दीकी उसके साथ में रेप करता है। वो जो रेप का वीडियो था उसको वो शूट भी कर लेता है। शूट करने के बाद उस लड़की को ब्लैकमेल करता है कि अगर तुम मेरे साथ घूमने के लिए नहीं गई, तुम मेरे साथ पार्टीज में नहीं गई, तो इस वीडियो को मैं तुम्हारे घर वालों को दे दूँगा। और ऐसा करते हुए बहुत लंबा समय जो है बीत जाता है।
इसके बाद में उसका ही एक दोस्त होता है, पोरवाल, जो कि वहाँ पर केमिस्ट्री पढ़ाता है, शायद अनिल पोरवाल उसका नाम है। तो वो जो टीचर है बायोलॉजी का, वो अपने दोस्त को भी कहता है कि ऐसा ऐसे एक बात है। तो वो जो उसका दोस्त था, टीचर का दोस्त था, वो भी तैयार हो जाता है कि मैं भी उस लड़के के साथ में संबंध बनाऊँगा। तो वो जो बायोलॉजी का टीचर था साहिल सिद्दीकी, वो उस लड़की को मजबूर करता है कि तुम इसके साथ भी संबंध बनाओ। अब होली के वक्त वो अपने घर पर जाती है लड़की। तो वहाँ पर जाने के बाद साहिल सिद्दीकी उसको फ़ोन करता है कि तुम अभी की अभी जो है वापस ही आ जाओ कानपुर। लड़की कहती है कि अभी तो मैं फेस्टिवल के ऊपर आई हुई हूँ, बोला नहीं तुमको अभी के अभी आना पड़ेगा, उसको मजबूर करता है। लड़की इससे बहुत परेशान हो जाती है कि यार ये तो ठीक बात नहीं है, मतलब ये तो इतना परेशान करने लग गया है। लेकिन फिर भी लड़की वहाँ पर पहुँचती है और फिर जाकर वो एफआईआर दर्ज करवाती है। अब इतने दिनों से तो वो काफ़ी परेशान चल रही थी, लगभग छह महीने तक उसको बहुत परेशान किया। उसके बाद में वो एफआईआर दर्ज कराती है इन दो लोगों के खिलाफ। और जैसे इनसे पूछताछ होती है तो बाद में खुलासा होता है कि एक लड़की का इन्होंने इस तरीके से ही सेक्सुअल हरेसमेंट किया था। बाद में वो लड़की जो थी वो खुद सामने आती है और वो कहती है कि हाँ, यानी कि उसकी हिम्मत अब बढ़ती है कि यार एक लड़की ने एफआईआर दर्ज करवाई तो क्यों मैं भी क्यों ना इनके खिलाफ आवाज़ उठाऊं। तो वो लड़की जो है आवाज़ उठाती है और एफआईआर के अंदर वो भी नाम लिखवाती है कि इन्होंने मेरे साथ भी ऐसा ही किया है। फिर बाद में ये जो साहिल सिद्दीकी है इसके साथ में पूछताछ होती है कि यार सत्रह साल की लड़की के साथ में तुम रेप कैसे कर सकते हो, ये वो तो पढ़ाई करने के लिए आई थी, तुम तो उसके टीचर थे। तो साहिल सिद्दीकी जो कहता है वो वाकई में होश उड़ाने वाला था। वो कहता है कि सर मैं पोर्नोग्राफी को इतना देख चुका था, इतना मैं एडिक्टेड था कि मैं हर दिन पोर्नोग्राफी देखता था और अपने आप को कंट्रोल नहीं कर पाया। मैं आउट ऑफ़ कंट्रोल चला गया था और उसी के अंदर मुझे यह आदत लग गई थी कि मैं किसी भी लड़की को इस तरीके से फंसाऊं और उसका मैं वीडियो बनाऊँ। तो ये जो घटना है वो अभी हाल ही के अंदर कानपुर के अंदर घटी है और पॉक्सो एक्ट के तहत उसके ऊपर कार्रवाई की गई है दोनों व्यक्ति के ऊपर। इसमें सेक्शंस लगे हैं 370 376 सब सब क्लॉज 2, ठीक है, इंक्लूडिंग 328, ये सारे सेक्शंस उसके ऊपर लगाए गए हैं, 324 वगैरह सब कुछ। तो मेरा बस आप लोगों से यही कहना है कि जो पोर्नोग्राफी आप लोग आज देख रहे हैं उसके जो साइड इफ़ेक्ट हैं फ्यूचर के अंदर आप उसको उसको जो है ज़रूर फेस करेंगे। जैसे आपके अंदर कंसंट्रेशन की कमी रहेगी, आपके अंदर फोकस की कमी रहेगी, आप पूरा दिन भर जो है लेजीनेस फील करेंगे, इनोवेटिव आइडियाज़ आपके दिमाग में नहीं आएँगे। अभी तो आपको पता नहीं चलेगा, जब आपकी लाइफ थोड़ी सी आगे और बढ़ेगी ना तो आपके जीवन के अंदर असफलताएँ आना शुरू हो जाएँगी।
अगर आपसे नहीं हो पा रहा है तो ये ज़िम्मेदारी आप हमको दीजिए। हंड्रेड डेज़ का चैलेंज ज्वाइन कीजिए, जिसमें हम लोग टेक्निक्स आपको बता रहे हैं। और लेवल थ्री हमारा शुरू हो चुका है, जो कि ज़बरदस्त है, गोल्डन डेज़ है ये। आप इसको ज़रूर ज्वाइन कीजिएगा, फ्लैट डिस्काउंट चल रहा है थ्री डबल नाइन के अंदर। तो इसी घटनाओं को रोकने के लिए एकमात्र साधन है कि सोसाइटी के लिए हम लोग वर्क करें। तो थ्री डबल नाइन के अंदर आप लोग हमारे इस कोर्स के साथ जुड़ सकते हैं, जिसमें एडवांस टेक्निक्स हम लोग बताएँगे और आपको आपकी लाइफ के बारे में, आपको जो आपका गोल है वहाँ पर आपको लेके जाएँगे कि वाकई में आप ये अचीव करना चाहते थे, लेकिन आप अपने गोल को भूल चुके थे। तो आप ज़रूर हमारे इस कोर्स के साथ में जुड़िएगा, पूरा लाइफ जो है वो चेंज हो जाएगा। चलिए मिलते हैं आप लोगों से अगले सेशन में, तब तक के लिए धन्यवाद, thank you, जय हिंद।